कर दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल कमटीशन प्रिप्रेशन पर आई होप आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी करने होंगे इस्टार बैस्ट टू पॉइंटों की यह दूसरी क्लास है पहली क्लास म हमने काफी सारे Concerts पढ़े थे कुछ formula जाने थे divisibility rules जाने थे recurring जाने थे हमनीö anarch हमने जाना था इसको 100 से डिवाइड करने पर जो रिमेंडर रहाते हैं मालो रिमेंडर यहां पर आ रहा है तो वही जो आर होता है वही लास्ट टू डिजिट होती है है एकक्सफ्रशन की जर्ञें झीमर्सी बात ही ठीक्या हमने एकिजॉंपल से अब सीखना है कि कैसे मालो कहीं पर बड़ा सा अब हैं जग दिया गया हो बड़ा सा ऑक्स पर इसब Percy दिअ गया हो सब से पहले हम लाता है एक two digits of this expression हमें इस expression के आंतिम के दो अंक इकाई और धाई का अंक बताना है simple सा बात मैंने क्या बताया कि आपको 100 से डिवाइड कर लेना है 100 से डिवाइड जब करने जाओगे चार से खाट रहे है अब देखो हमने किस से कर आँ चार से नोट करते रहे हैं अब वह 25 से काट रहा है उसको वही रहने दो 25 से जबाइड नेगेटिव रिमेंडर ठीयोरम 25 से यहां पर काटोगे तो 22 सेसपल बचेगा यहां पर काटोगे तो प्लस का 6 सेसपल बचेगा यहां पर 25 से काटोगे तो दो का सेसपल बचेगा यहां पर ग्यारा का बचेगा पच्छी से यहां काटोगे बारा बचेगा और यहां पर काटोगे 25 यह 18 का बचेगा अब हम फि लेकल यहां है अब देखो 22 गुड़े छे देखो 22 और चेर्मेंडर गुड़ा ओ जाता है । लिख यह 12 गुड़े कर तो 11 12 कितना हो जाएगा यह भी 132 हो जाएगा. 142 ए 12 scene 25 से डिवाइट करों क्या conservatives हो और 250 करों किसे लिभ diva और. यहां पर कटोगे तो यहां भी साथ आएगा और यहां पर कटोगे तो 25 इकम पच्छी पच्छी ग्यारा यानि आपका बचा कितना 7 गुड़े 7 गुड़े 11 करने के लिए 49 यहां पे यहां पर है या ऐसा मानू कि 25 से अगर हम डिवाइट करेंगे 49 गुड़े 11 कितना हो गया मे 32-72 दूना 50 बचास कितना 49 पचीश कम 25 बचा etna 14 यहां कि 14 graves हं कि हम ने सिम्पल सा किया हर प्रश्ठिमेमेर हर एक्सप्रेसान में हमने 25 से डिवाइट करें यहाँ पडित को दो आया यहाँ यहाँ प्लस का 12 यहाँ प्लस का 12 यहाँ सात गुड़े ग्याना रहा अब साथ गुड़े गूरे 1085 29 9545 से बीबाइक के रिमेंड Remember कितना है 14 ओव आप यह जो explain Evangelion है तब irregularity आया है और हम ने तो सी डिवाइक करना था भी चीज से चार्ट मतलब हो नहीं कि मौका मेंने किसी काटना मतलब क aur आउड करना यानि जिस चीज से कैंसिल आउड किया था उसको नोट कर लो तो आपने नोट किया था चार वह जो चीजे कैंसिल आउट हो नहीं हो हाँ ध्यान रखना कि क्याका आउट हुआ जैसे यहां पर चारं कैंसिल आउट होता तो असी का बात मैं मोल्으 होगता तो इसके का म Wick एप्लाइब होता देट से चलो अब इसके आगे हम क्वेस्टन करेंगे और क्वेस्टन में कॉंसेप्ट को क्लियर करते हुए करेंगे ठीक है तो जिनने वीडियो लाइक नहीं करें लाइक कर लें और आप लोग जो कमेंट कर रहें सबको डिवनिंग रहेगा एक प्रश्ण इस कॉंसेट पर और कर लेते हैं चलो पर अगना प्रश्ण आप लोग भी करते हो 29 x 34 x 32 x 27 x 28 इसके आपको लास्ट टू डिजिट फाइंड करने क्या फाइंड करने लास्ट टू डिजिट अंतिम की दो संख्या आपको क्या गाम करने सबसे पहले हैं 100 से डिवा करने करने कर लो डिवाइट करो भाया जैनिक यह लिखा होगा है 29 x 34 x 27 x 28 इसके डिवाइड भाई डिवाइड है बाइंड है चार से काट दिया चार से इधर भी कटेगा हमने काटा किस से लिख लिया 25 x 29 में डिवाइड करोगे रिमेंडर क्या आएगा भाया प्लस कर चार 25 से 24 को डिवाइड करोगे रिमेंडर क्या आएगा ? 25 से 27 को डिवाइड करोगे कितना आएगा ? और 9 में डिवाइड करोगे, 9 ही बचेगा ? कि बटे पच्चेस कि छेनमा चौंवान कि सिक्स नाइन जा 54 में 25 से डिवाइड करोगे रिमेंडर कितना बचाएगा नहीं आपका रिमेंडर हो जाएगा केस कौन सा है हमने कहा 29 इंटू 34 इंटू 27 इंटू 28 था ठीक है हमने क्या कहा हमने कहा यहां पर रिमेंडर क्या बचा लेकिन हमने जो कैशिझा और किया या तकिस टर्म से किया था चार तो जो केंअट किया था उसका कशार का मपिफ्लाइगा सोड है इसके कितना हो गया सोड़ा या 39 समझा रहें दारिशाओ अगर हम 29 गुड़े 34 गुड़े 27 और गुड़े क्या होगा 100 से divide करने पर यह लाष्ट टूडिजिट क्या होगी तो आप कहेंगे 16 होजाएगी अब हमने एक क्वोश्ण और कर लिए क्योंकि यह वाला वोरिजिनल क्वोश्ण नहीं हमें क्या काम करना था इसमें हमें हमने क्या छोड़ा है हम देखो 39 32 ले रहे हैं दिवाइद होता यहां पर कितना आता कितना आता साथ आता अब कहते साथ का यहां भी गुड़ा हो चाएगा आप छे नमा चाहर बचता और चार बचता और साथ और रहता चार सते अठ्टाइश में 25 का डिवाइड होता देखो भाईया हमने आगर एक तर्म और ह समझो यह क्वेशन तो दूसरा करवा दिया मैंने मैंने कहा अगर एक टर्म और होता जैनि जो 32 छोड़ा है हमने वह 32 और होता है तो 25 में 32 से भी तो डिवाइड होता है यहां पर कितना बचता प्लस का साथ अब यह बाकी चीजे तो ऐसे रहती देखो कैसे छे नवा चॉवन तक तो सेम रहता और देखो छे नवा चॉवन तक तो सेम रहता और एक साथ और आ जाता समझेगा बात को देखो मैं यह प्रशन फिर से लिखते रहूं 39 गुड़े 34 गुड़े 32 इंटू 27 इंटू 28 आप 100 से डिवाइड करते हो तो चार काड़ देते हो चार सते 28 हो जाते है नहीं कि आप 25 से डिवाइड कर रहे है और चार से काटा है 25 से 29 को डिवाइड करोगे तो प्लस का चार से इस पर यहां पर डिवाइड करोगे तो कितना आएगा 25 से 34 को डिवाइड करोगे प्लस का साथ 25 में 27 से डिवाइड करोगे प्लस का दो और साथ में डिवाइड के चार सथ्य 8एश दूना 55 में डिवाइड करोगे प्लस कच्छे आएगा और 9शverse 33 में डिवाइड करोगे तौ कितना ऐएगा तेरा आएगा चे गुड़े तेरा अटातर में डिवाइड करों कि 25 तियां पचतर यानि रिमेंडर कितना है ओवर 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 रिमेंडर तीन है और हमने जो कैंसिल आउट किया था वो टरम चार था यहां रहे हमारा एक्चुल रिमेंडर हो जाएगा तीन गुड़े चार यानिकि बार और सब्सक्राइब करना सुरू करते हैं कहां कि साथ अंकों की संख्या है एक्स नाइन किसमें पहले चीज यह जानो कि किस एक्जाम में आया था सीजियल के 22 वाले एक्जाम में आया हुआ है काग्या साथ अंकों की संख्या है 7-digit number है, क्या है संख्या, उसको लिख लेते हैं, X, X, संख्या लिखो फ़हले फटा-फट, साथी-साथ लिखते हो, X, 8, 9, 4, 2, and Y, यह संख्या, यह किस से divisible है, 56, मैं आपको बता दू कि अगर कोई संख्या A into B से divisible है, यानि कि कट रही है, तो A से भी कटेगी, B से भी कट देगी, simple सी बात, ठीक है, यानि अगर कोई संख्या, किनी दो numbers के multiplication से, यानि कि sum से, अगर कोई संख्या है, जो किसी दो संख्याओं के multiplication, यानि कि गुड़ा से, या कि उसको हिंदी में क्या बोलते है, multiplication, यानि कि गुड़े से कट रही है, यानि कि दो संख्याओं के गुड 6 से कट रही है तो आपये से भी कटेगी दो सी भी कटेगी 3 से बीक शार से भी प्रक इस ने कहाएं तर्फर 15 7 ऑर 6 इतने तो इसके फैक्टर हो जएक़ों प्रक्टर कैसे निकला हमने कहा देख कुछ दोगए साथ यानि कि दो के पाउवर 13 और गुड़र साथ के पाउर एक प्राइम नंबर के फिजया दो इसके पाउड़ा तो होई इसके पाउड़ा तो चार दोनी8 इसके टोटल फैक्टर वह जाएंगे तो तीन तीन चे और निकालना तो इन थे के लिए दो के पाउड़ में कुछ यह से इवन फेक्टर होके तो फेक्टर आठ माइनस यानिकी 2, 7 और 1, ठीक है क्लियर हो रहा है, सम आफ फेक्टर निकालना तो सम आफ फेक्टर भी अब जब question करी ही रहे हैं तो इसको पहले सही लिख लेते हैं एक्स सेवन डिजिट नमबर दिए थी यहां पर तो छही डिजिट दिख रहे हैं यहां हमारी सही question है एक्स एट नाइन एक्स एट नाइन फोर टो वाई यह हमारा सातों को किसंख्या ठीक है अब इसमें हम पहले देखो बेसिक कर लेते बेसिक से सारी चीज़ें और हमने जो साथ का डिजिबिल्टी रूल आपको बताया है सेवन का डिजिबिल्टी रूल उससे भी करेंगे और जो एक रूल नया बताना है उससे भी कोश्चन को करने वाले यह बेसिक कोश्चन होने वाला एकदम डिटेल में जाएंगे क्योंकि इसके बाद तो हम हवा हो जाते हैं आपको पता है एक बार हमने पलो पकड़ा तो हवा हो जाते हैं तो सारे लोग ध्यान दीजिएगा हमन निकालने हैं फिर हम साथ का दिजिबिटी रूल थोड़ा तीपिकल अब एक चीद ध्यान लगना अगर आठ कहीं पर आ गया यह चार आ गया किसी का तो सबसें पहले चार कर दिजिबिटी रूल चेकर हो गया तो तीन आ तो तीन का जिसका इजी है उसका पहले चेकर के निकल जाएगी क्योंकि आठ का दिजिबिल्टी रूल कहता है कि लाश्ट थ्री डिजिट द्यानमबर फॉर्म वाइजिंग द्री डिजिट अब नमबर मस्ट वी डिजिबिजबल वाइएट तेन होल नमबर अपने आप डिजिबल हो जाएगी आठ से लाश्ट तीन अंको चार चोब आलिस क्या कटेगा चाव बालिस बालिस ऑर से नहीं कटेगा अगर एक रखते आठ दूनी सोला पांच चाओन कटेकर नहीं कटे अगर वाइज बराबर दो रख देते तो आठ दूनी सोला और छे चौसट आठ ठाटा चौसट यानि वाई की एक पॉसिबल य बराबर चार रखेंगे आठ तीयाँ चोबिस नहीं गट रहा है वाई वराबर पांच रखेंगे आर्ट तीयाँ चोबिस नहीं कट रहा है और य पर दोफसज पॉसिबल नहीं है यानि कि y की 2 values possible हो गई कौन कौन सी 2 और 6 clear हो गया तो y की कौन कौन सी values हो गई 2 और 6 एक चीज़ ध्यान रखना है अगर कोई से 8 से कट रही है और एक दहाई कांग की बात करें तो 2 पे कटेगा फिर उसके बाद जैसे मालो 2 पे कट गया तो 2 प्लस 4 मालो x पे कट रहा 9 4 2 y 4 जो थी y की value यहाँ पे कितने होगे इच्छ है क्योंकि हमें y की greatest value लेने थी यहनि अब हमारी संख्या बनके आगे x 8 9 4 2 6 4 अब 7 का यहाँ पे 7 वाला देखो हमारा 8 ने तो y की value देदी अब मैं 7 के लिए operate करना है 7 कहता है 7 का divisibility rule विभाजता करने है यानि divisibility rule of 7 says कि आ 10加नष को और इसको दूगना करो चार का दूगना आठ आठ को इस संख्या मेंसे घटा लो तो अगर घटा कि तो यहाँ पर 18 आ जाएगा बाकि संख्या वैसे रहेंगे फिर 8 उठाओ और 8 का दोगुना करो 16 16 को इस संख्या में से घटा लो 16 गटाओ कि तो यह 25 आज जाएगा इधर 8 9 आज जाएगा इधर एक सा जाएगा फिर कहा गया 5 का यूनिट डिजिट उठाओ 5 5 का दोगुना करो इसमें से घटाओ यानि 10 घटा देना है यानि x882 हो फिर आपको क्या काम करना है भाईया आपको एक काम करना है कि 4 उनिट डिजिट आया उनिट डिजिट कितना आया 4 4 का दोगुना करना है 8 8 x8 में से घटाओ यानि आपकी वैलो जाएगी एक से जीरो जो भी संख्या है वो 7 से कट रही है X0 जो भी जंक्या है तो 7 से खट रए X की वैलू क्या रख दे तक यह 7 से कट जाए 1 रखोगे, 2 रखोगे, 3 रखोगे, 4 रखोगे, 5 रखोगे, 6 रखोगे कुछ कटेगा, नहीं, X बड़ाबर 7 पे ही कटेगा X की वैलू हो गई 7 अब X की वैलू हो गई 7 प्लस में आपका आंसर कितना हो जाएगा मेरे लाद 55 लिए हो गया किलियर हो गया थे सेबने सेनका का क्うजं में प्लस में स्वे decid जैसा कुछ मिलेगा वह संख्या वे स्वाइज निस cit yeah कि शाथ मेंस में इतना टाइम नहीं रहुता हम ने क्या कहा अगर इतना इतना टाइम नहीं है फिर कौन सा हुए हमारे पास है आपको क्या क्या काम करें है संख्या को लिखना है हमारी संख्या कृति एक्स है एकज लर्व फोर है टूर जिरब बने एक्स बना लेने हैं ए टीन इस में तीन नहीं है तो आगे दो blew बणाके यह बना लें अब तीन तीन का गुरूप बनाए आप जोड़ दो इनको कि अधिन डो अल्टरनेट लेकर चोड़ दो दो 264 प्लस एधर हो गया और 894 अब 264 प्लस एक्स और आठ हमने क्या काम किया अल्टरनेट डिजिट का अल्टरनेट जो तो तीन तीन अंकों का गुरूप बना यानि ये गुरूप और ये गुरूप और ये बीच वाला गुरूप हमने अल्टरनेट गुरूप को जोड़ना है तो यह 264 प्लस एक्स हो जाएगा और जो बच्चा 894 बच्चा इधर तो कुछ है नहीं कि उस 849 कुछ जूट जाए तो मैं अल्टरनेट लेने तो 849 यानि इन दोनों का अंतर जो होना चाहिए वह या तो जीरो हो या तो सेबन के टेबल का या तो इट खैन भी होल्ट डवैलू आ जीरो या तो हम यह जीरो ले लेंगे या तो हम जीरो ले लेंगे और या तो यह क्या हो जाएगा भी हा शात्के टेबल का हो जाएगा अब आपने एक बाव बताओ साथ के तेबल का अगर हम इसमें से घटाएं तो कितना आएगा 244 प्लस एक स्को गटाएं तो एक्स को भी साथ से कटना पड़ेगा तभी 630 मैंने से साथ से कटने यानि इफ 630 इस डिविजबल बाई 7 इज एक्स को भी डिविजबल बाई 7 तो यह वेलू बताओ जिससे एक्स की वैलू जिसके लिए एक्स साथ से कट जाए एक्स बराबर साहथ होग्या वाई बराबर 6 तोनों प्रशन पढ़ों चलो उनीक दर्जे का मता उन्न थे दर्जे का दो यहम प्रस्थने की बताओ क्या होगा answer क्या कहा गया which of the following numbers which of the following numbers क्या करता है डिवाइड करता है seven पॉवर 81 प्लस seven पॉवर 82 प्लस Seven four 83 को कौन सा नंबर डिवाइड करता है फट फट बतान पट miał tut稱 बताो चलो बता अदेखो सबसे पहले हम इसमें क्या काम करेंगे सबसे पहले हम इसमें मीशने आथ आपने घ्र dedic सब्सक्राइब सब्सक्राइब साथ इसमें से निकालते हैं और इसको साथ के पाउर असी लिख देते हैं साथ कैसे में गुड़ा कर दो तो इसा से ताउंचा साथ पच्छे से बनने वाली संख्या कटनी चाहिए लाश्ट त्री डिजिट से बनने वाली संख्या फोर सिक्स भी है आठ से कटो आठ पंचे चालिस छे के साथ भी यहीं साथ वाली रो में आठ से कटने वाली संख्या चाहँ साथ के रो में साथ इक सट बासर तिरसर चोट सर पैसर शाच अटर सबगा चाहिए उनकर तक थमना होता है उनकर तक कौन से शंख्या आठ से कट रहा आप कहेंगे 64 यानि कि वी के वैलू होगे 4 if V is 4 then what is your new number आपने का 8 8 5 1 4 6 4 हमारी 8 से काम खतम 8 से हमारा काम खतम मैंने का लात मार दो अब अगला चुके 88 से डिविजबल होना है तो you have to check whether the number given is divisible by 11 or not अगर 8 से कट गया तो 11 से कटेगा फिर आपने आप 88 से डिविजबल हमने कल यह पढ़ा था और 500 साल पहले भी पढ़ा था और अल्टरेने डिजिट का सम लेना है आप अני से का ले लेना है अल्टरेने डिजिट का सम ले लेना है अल्टरेनी डिजिट का योग कर e यह जो योग आए हैं इनका डिफरेंस ले ले लिए या इन का गटा दो तो यह होजएगा तभी संक्या 11 से डिविजबल होगी अगर हमने 0 ले लिया तो ए बराबर 14 और एक डिजिट है जीरो से 9 के 20 में वैलू होल्ड करता है यानि एक वैलू 0 यह 14 माइनस तो आपको बने से नीकालना था यानि B आपका आंसर इक हो जाएगा लोधिया इसको को करो कहा क्या एक संख्या M है नंबर M आ नंबर M is divided by 7 रिमेंडर is 6 what is the reminder if the square of M is divided by 7 तो M कोई संख्या थी जिसको हमने 7 से डिवाइड किया तो सेषफल जो आया वह छे आया मैं को सा से डिवाइड करते हैं तो सेषफल कितना छोड़ता है अब कहते हैं कि M square को डिवाइड करना है तो कितना से इस पर छोड़ेगा देखो यहां पर concept भी समझाओंगा फिर ट्रिक समझेंगे आप रिमेंडर कितना होगा हम क्या कहते हैं कि M square को हम लिख सकते हैं M into M by 7 कि अभी रिमेंडर थोरम में हमने पढ़ा था कि अगर M into M by 7 को डिवाइड करके रिमेंडर निकालना है तो साथ से पहले इस वाले में रिमेंडर करो साथ से इस वाले L में डिवाइड करो अगर R1 और R2 रिमेंडर तो आपका ओवर all रिमेंडर R1 into R2 हो जाएन बने कि 7 से में डिवाइड करता है इसे इसपहल हमें दिया गया 6 आता है साथ शेनलिश इंग를 5 hou 6 हमने क्या काम किया हमने क्या क्या हमने m2 by 7 को m into m by 7 लिखा पहले वाले m में 7 से डिवाइड करा remainder कितना है 6 क्योंकि दिया गे when m is divided by 7 the remainder is 6 when another m is divided by 7 in this case what will be remainder remainder will be the same as 6 ये भी 6 ये भी 6 दोनों का multiply 36 36 को 7 से multiply करा remainder अब एक्जाम में आपको teacher क्या कहते है एम को divide करा तो 6 remainder m square यानी कि remainder का square चाइस का square चातिस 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 को साथ से remainder 6 हमने कहां है m2 तो आप remainder कभी square करते है इतों remainder के square तो हो रहा है हम इसक्री को कि alien को pled करदें चे हैँ का इसक्री का 36 एक 6 चातिस साथ से डिवाइड करेंगे remainder 1 हो जाएगा बलो बॉल है बोलो clear है बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर चालो अगला प्रश्न कर दो क्या गहा गया वेन पॉस्टिव वेन पॉस्टिव वेन पॉस्टिव इंटीजर इस डिवाइड़ बाई डी तो आप से कहा गया दे रिमेंडर इस 15 कोई एक पॉस्टिव संख्या है जिसको डी से इस डिवाइड किया जाता है रिमेंडर 15 का गया वेन 10 ताइमस ऑफ दे सेम नंबर इस डिवाइड़ बाई डी रिमेंडर इस डाली सिंपल सी बात है ठीक है देखो क्या कहा गया पढ़िए प्रश्न को हम से कहा गया कोई पॉस्टिव इंटीजर जिसको डी से डिवाइड क प्लस है अब आपको टैना को डिवाइड करना किससे डिवाइड को डिवाइड को डिवाइड करना है किससे करना है डी से तो कहांगे रिमेंडर 6 है तो आपको बताना है कि दी का नियूंतम संभोमान क्यों को डिवाइड क्या रिमेंडर कितना है 6 टैनाई कितना हो जाएगा टैनाई हो जाएगा आई कि वैलू कितनी है डी इंटु क्यू प्लस 15 जगा 10 दी क्यूं कि प्लस देड़ सो कि डिवाइड़ बाइड़ करते हैं तो रिमेंडर 6 जा रहा है यानि कि देड़ सो में 6 कम होता यानि कि 144 होता तो रिमेंडर कितना आ जाता 144 अगर देड़ सो को 150 is divided by D and remainder is 6 it means कि if 150 would have been 6 less then the number 144 would have been divisible by D completely यानि कि अगर 156 होता है यानि 144 होता तो D से करता है यानि कि D जो भी होगा वो 144 का factor होगा that's it D जो भी होगा वो 144 का factor होगा simple सी बात है D beat whatever D is factor of 144 beat any D is factor of 144 आपको देदिया गया कि beat any कुछ भी हो जाए D factor होगा 144 अब देखो simple सी बात है D 144 का factor होगा अब 144 को कौन कौन से factor है 1 2 3 4 6 यहां पर सीधे यह भी लिखते रहो 144 72 48 36 24 यहां पर 8 लिखोगे यहां पर 18 लिखोगे यहां पर 9 लिखोगे यहां पर 16 लिखोगे यहां पर 12 लिखोगे बस यह आपका factor हो जाएंगे अब आपने कहा कि D की value इन में से ही कोई होगी लेकिन अब भी पहले केस में कहा गया था कि जब एक धनात्मक पूरांग को D से भी भाजित किया जाता है तो सेसफल 15 प्राप्त होता धनी भाजक से सेसफल अमें से कम होता है यह सागी जो भी यह नहीं अ और इन दोनों मेंसे बचेगा इन दोनों मेंसे बचेगा यापकी दी की वैलू क्या क्या हो सकती है 16 18 24 अब इन में से सबसे छोटी वैलू कितनी हो जाए कि 16 डी की सबसे छोटी वैलू कितनी हो यानि कि D जो होगा, वह 144 का factor होगा, अब 144 का factor होने के लिए, 144 का factor होने के लिए हमने कहा कि कितने factor हो सकते हैं, कई सारे factor हो सकते हैं, लेकिन पहले ही case में दिया गया है, कि D से divide करने 15 रिवाइंड रहाता है, यानि कि D की value जो भी हो तो 15 से बढ़ी होगा, यानि D 144 का factor होगा, जो 15 से बढ़ा होगा तो हमारे पास कई option थे अब option में देखना है कहा गया जो ऑप्शन सडीके उसमें सबसे छोटी वैलू डीकी क्या हो सकती है सबसे चोटी वैलू क्या हो सकती यह पूछा गया था अब बताओ समझ में आया या नहीं आया डीकी लीश्ट वैलू क्या ही 16 बोलो क्लियर है अगले प्रेशन पर बढ़ जाए बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर शुच देखो इस प्रेशन को देखो गौह से सुनो गॡॉर से दुनिया वाल वाला हाल मचा दो और इसको करना सुरू करो आपको प्रश्ण में क्या दिया कि 9 digit number है वो divisible है 72 से मैंने क्या बताया है कि 72 से divisible है इसको 8 से काटना है 9 से काटना है 8 से भी कट दिया 9 से इस से भी divisible होगी इस से भी divisible होगी अब सबसे पहले किसका divisibility rule चेकर होगे 8 का simple सी बात है speed पकडते है ठीक है आठ से डीजबल यानि कि लाष्ट त्रिजीट आठ से कटनी चाहिए लाष्ट त्री डीजिट सेवन एट क्यू कटना चाहिए 8 से अट से पहाणा पढ़ोगे आठ नुवा बहाग तर 6 क्यूं कि वैलु क्या रखें ताकि 6 क्यूं जो है वह आठ से कट जाए 64 60 के रो में कौन सा कड़ता है 64 क्यूंकि वैलू हो गई वैलू 4 हो गई आप हमारी संख्या 8 से तो डिविजबल हो गई अब 9 से डिविजबिल्टी रूल क्या 9 से डिविजबिल्टी रूल कहता है देखो लिख लो पहले 8 3p 9 3 6 7 8 और क्योंकि वैलू 4 आ गए ठीक है आप गिनते रहें हैं 3 3 6 ठीक है अब हमारी 8 से कड़ गया 9 का डिविजबिल्टी रूल क्या कहता है 9 का विविजबिल्टी सुट भी डिविजबल भाई 9 तो आपने कहां 9 कड़ गया 3 6 9 कड़ गया 7 8 15 3 18 9 से कड़ गया हमारे पास ब यह दो मुंति तब हमारे react leash 12 के बारा किबार सनक्राट सबसे बड़ी संक्राट सबसे छोटी संक्राइगा जो लो से समझ में आया या नहीं आया अगर नहीं आया तो भया धस जाओ अकर समझ में आ गया तो बहुत बड़ी है 64 का वर्ग मुल 8 होता है अगले टाइब का प्रशन देखो 7 11 13 तीनों का डिविजबिल्टी आ गया इसमें यह प्रशन जैसे समझ लो कि आपको आगे मौत लेकिन जब यह कॉंसेट यहां त्रिपार्थी ने पढ़ाया होगा और त्रिपार्थी से पढ़े होगे त्रिपार्थी ने जब रटाया होग आपको कि mathematics क्या है actual में तो आपको दिक्कत नहीं हो कि चलो इस प्रशन को बजाओ देखो आप से कहा गया कि नंबर 7 11 13 से डिविजबल है ठीक है साथ 11 13 गड़ा करोग। क्या गुड़े ग्यारा समझेगाउ और कौई संक्या वन से डिविजबल होगी और अगर कोई संच्या thousand one से divisible ध्यान से देखेगा if a number is divisible by thousand one if a number is divisible by thousand one तो हमेशा ध्यान रखना कि अगर कोई संख्या thousand one से divisible है तो वो किनी 3 संख्याओं को लगातार repeat करके लिखी गए संख्या के पराबर होगे यानि कि अगर कोई संख्या लिखते हैं A B C उसको फिर repeat कर दें सेम संख्या को यह संख्या अपने आप हजार एक से कट जाएगी यानि आपको क्या ताम करना है मालो हमने लिखा कोई संख्या वन एक्स वाई अगर इसको हजार एक से कटना है तो वन एक्स वाई इसके बगल में लिख दो यानि यह जो संख्या है वह अपने आप छे इन रिपिटेशन थ्री इन रिपिटेशन इन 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 वुट जो भी है वो इसकी वैलू हो जाएगई बस सिंपल सी बात फटाफट value put करो धड़ा धड़ा अंसर निकार एक्स की वैलू आगई य की वैलू आगई अब आपको निकाल दो y प्लस z by x y plus z by x 7 9 16 divided by 4 16 by 4 4 आपका correct answer हो चाएगा बोलो clear हुआ अगर clear हुआ तो बोलो गड़पती बपा मोरिया बोल दो एक बरी जय माता दी लिख दो एक बरी लिख दिया और बहत्तर से डिविजबिल्टी के लिए दो अंकों से कटनी चाहिए आठ से भी कटनी चाहिए और मस्ट भी डिविजबिल भाई नहीं ठीक है हमारी कितने अंकों कि संक्या सेबन डिजिट तंबर फटा फट लिख दो फटा फटा आंसर निकालो 56 56 3x4 56 56 x34 ठीक है आगे इसको हमें डिविजबिल किससे बनाना है इसको हमें डिविजबिल बनाना है किससे बिया किससे डिविजबिल बनाना है बहत्तर से ठीक है आपको ध्यान देना है आप नहीं कहा यह बहत्तर से डिविजबिल है लाश्ट त्री डिजिट 8 से कटेगी 4 के बाद क्या लिखें क 8 3 24 यानि y की value 2 हो सकती है आपको मैंने क्या बता है अगर 2 ये possible value ले रहा है तो ये 6 भी लेगा और 6 में 4 जोड़ दो यानि कि जो भी x y की पहली value लेगा यानि unit digit 4 हो गया दहाई के एंक पर अगर कोई कहा चाहिए एकस 4 आट से डिविजबल है तो आप कहेंगे एकस में अगर 4 जोड़ दो एकस प्लस 4 जो संख्या बनेगी वह भी आट से डिविजबल होगी तो हमां अगर वाई की value 2 प्लस 4 है नहीं कि 6 भी पॉसिबल हमें what is least value of y निकालने थी वा 5, 6, x, 3, 4, y, 4 ठीक है यह 72 से डिविजबल है ठीक है अब हमारा पहले 8 से चक्किया 8 की value 2 और 6 दो नों आई ठीक है वाई का नहीं उन्तम्मान निकालना था एकस का अच्छा यहां पे ध्यान दीजेगा यहां पर x प्लस y का नहीं उन्तम्मान निकालना ठीक है अब x प्लस y की list value find करने के लिए आपको y की list value होने चाहिए यह नहीं y की value होगे 2 list value अब y बराबर 2 पर x की value निकालो x की value कैसे है कि जब हम इसकी divisibility 9 से चेक करेंगे हमारी संख्षा क्या है 5 6 x 3 4 2 4 क्योंकि y की सबसे छोटी value लेंगे आप देखो है चार तीन साथ दो नो से कड़िया छह चार दस पांच पंदरा पंदरा में क्या चार जाएगा पंदरे इसे देखो है पाउच चार नो कड़िए अब हमारे बास बच्छा 6 x 6 plus x is divisible by 9 x की value 3 सबसे छोटी लें नहीं एक्सक्राइब तीन होगे एक्स ब्लस य किने उन्दम वैलू कितनी होगे तीन दो तीन दो पांच क्लियर चलो बहिए बताओ यह एट पावर टू के प्लस पावर टू के इस ऑलवेज डिविजबल बाए देखो समझो बात को आपको मैं एक चीज़ बता तो X के power M प्लस A के power M कहीं भी लिखाओ X power M प्लस A के power M हमेशा divisible होगा X plus A से अगर M यानि power जो है वो odd है तो X power M plus A power M is always divisible is always divisible by किसे is always divisible by M अगर M odd है तो और मैं कहा यहाँ पर 2 के 2 के लिखा है तो यह 2 के 2 के अगर 2 के भी even हो जाएगा 2 के भी even और अगर even हो गया भीया तो हम कहें नहीं सकते कि यह किस से कटेगा हमारे पास power odd हो तभी plus वाले किसमे आप बता सकते हैं कि यह किस से कटेगा तो हमने कहा सबसे पहले 8 power 2 के plus 5 power 2 के can be return is इसको पहले हम तोड़ लेते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं 8 के power 2 के power के लिख सकते हैं और प्लस ऐसे लिख सकते हैं 5 के power 2 के power के अब हमारा k odd है तो हमारा formula बन जाएगा 8 के power 2 64 के power k k power k plus 5 square 25 के power k और आपने कहा if k is odd तो x power m plus x power m plus a power m is always divisible by x plus a अगर m is odd तो 64 plus 25 89 से यह कटेगा किससे कटेगा 89 से आपका correct answer must be d option clear यह प्रशन देख लो कहा गया 10 digit number है 8, 9, 7, 3, 5, 9 y, 7, x2 वो divisible है 72 से what is the value of 3x minus y for the possible greatest value of y y की सबसे बड़े value के लिए 3x minus y की value क्या होगी simple सी बात यह 72 से divisible है यानि कि यह 9 से भी कटेगा 8 से भी कटेगा 9 से भी कटेगा 8 से भी कटेगा सबसे पहले हमें इसका sum of digits पहले हम 8 से divisibility निकाल लेते हैं y 7 x 2 हो जाएगा y से divisible 8 से divisibility के लिए last 3 digit x बराबर अगर हम 0 रखते हैं तो 702 क्या कटेगा नहीं कटेगा क्योंकि 8 8 64 6 62 नहीं कटेगा x बराबर 1 रखते हैं तो 8 8 64 7 72 यानि कि 8 8 64 7 बचरह 7 72 8 9 72 यानि x की value एक possible है x बराबर एक possible है तो 8 से डिवाइड करें और x यानि कि दहाई का एक value ले रहा है तो एक में 4 जोड़ देंगे यानि 5 भी लेगा और 9 भी लेगा यानि x की value एक हो सकते है 5 हो सकते है और 9 हो सकते है x की value एक हो सकते है 5 हो सकते है और 9 हो सकते है इतना समझा है क्यों हो सकते है क्योंकि हमने कहा अगर एक ले रहा है तो चार बढ़ा देंगे तो वह भी लेगा और चार और बढ़ा देंगे तो भी लेगा ठीक है अब देखो हमें y की greatest value निकालने है है कैसे निकलेगे हमने कहा संख्या को लिखे तो आपने खाएक्स उसरी लिख दिया एट नाइन सेवन थिरी फाइब नाइन वाई सेवन एक्स की वैलू कुछ भी हो सकती है और तो आप हमें सम आप डिजिट्स लिखना है सम आप डिजिट्स नौ काड़ दो हर जगा ठीक है पंद्रा तीन अठारा भी काड़ दो चौदा यानि चौदा प्लस एक्स प्लस वाई बचा चौदा में कितना कड़ जाए चौदा में नौ तक कड़ जागा यानि बचेगा कितना फाइब या ऐसे देखो एक मिंट अब आप का बच्चा 7 दो नौ भी कड़ गया है यह अनि कि प्लस एक्स प्लस वाई या एए यह यह तो ne हो गा या ठारा हो सकता उससे ज्यादा 23 हो नहीं सकता 27 हो नहीं सकता जैनि कि x-y की 2 value is possible नहीं चार और 1 x-y बराबर 13 x-y बराबर अगर 13 है x बराबर एक पोशिबल है जो एक कि कौन कौन से value is possible 1 x बराबर एक रखे हो यानी 1 हो ही नहीं सकता x बराबर 9 रख दोगे y बराबर 4 हो जाएगा यानि कि इस पर minimum value देगे यानि x बराबर 5 पर y की maximum value है 8 तो आपको निकलना था 3x यानि कि 3 पचे 15-8 यानि कि 15-8 यानि कि 7 आपका answer हो जाएगा clear कर देंगे क्या कहा गया कहा गया गार्डनर है जो 1936 सेपलिंग्स प्लान करता है और कहा गया दियर वर एज मैंनी रोज ओफ जैपलिंग नमबर आफ प्लांटेड रोग कितनी होगी फटा-फट बता दो आपको नमबर आफ रोज नमबर आफ कॉलम से बराबर दिये गये है व पताओ आप कहेंगे कि 1936 अगर एक्स रोज थे एक्स कॉलम तभी तो इतना अगर एक्स रोज थे एक्स कॉलम तो टोटल सेप्लिंस कितने हो जाएंगे एक्स इसक्वाइर बड़ाब उन्नी सोच्वाइर इसका वर्ग मूल क्लियर है क्लियर हो गया तो यह भी प्रश्न आपकी एक्जाम में आया हुआ है लिखा हुआ है कि शीपियों के एक्जाम में यह पूछा गया है वोड़ो क्लियर चलो अगले प्रश्न पर आजाए बहुत सुन्दर अच्छा 449 होता है उन्मने 46 को 20 25 के ऊपर हो जाएगा चलो यह प्रस्ण कर लो यह फटाफट करेंगे कहा गया ग्यारा डिजिट संख्या बहतर से डिविजबिल है बहतर से डिविजबिल्टी का मतलब यह 8 से भी कटेगी 9 से भी कटेजी 8 किसे कटने के लिए 5 एक 6 को 8 से कटना पड़ेगा डिवाइड करो 8 4,46,3,3,36 नहीं कटेगी 50 अगर होता तो 8,47,2,26 नहीं कटेगी एक्स ब्राबर तीन गटेगी एक्स ब्राबर तीन हो गया इसका संख्या लिखो यह हो गया 5Y 5 8 8 4 8 0 5 8 6 समाप डिजिर्स अगर 9 से कर जाए तो संख्या कर जाएगी आप देखो 5 5 10 जै पहले 5 और 4 कर दो 9 हो गया ठीक है पांच 8 13 8 21 8 29 5 34 46 46 में 36 तक कर जाएगा यह आपका बचेगा 4 प्लस X प्लस Y अब X और Y की क्या वैलू रखें ताकि 4 प्लस X प्लस Y 9 से कट जाएगे अगर एक्स बराबर 3 रख दो 4 3 7 3 10 कट रहें नहीं कट रहें नहीं कि एक्स बराबर साथ हो गया साथ साथ 14 और 4 18 बिल्कुल नहीं से कट रहें यह निकि एक्स की वैलू साथ य की वैलू साथ एक्स बराबर साथ य बराबर साथ तो डिवाइड करोगे तो मैंने आपको क्या बता है आपने का और 15 अ या फिर आपकी आगाम करो यह आपने आं को साथ से दिवाइड करा रिमेंडर तीन है हमने तीन का दुख़्या पाज गुना करा था वहीस सिंपल सी बात है कि अगर यहाई को डिवाइड करने पर साथ से रिमेंडर तीन आता है तो एनके पाँछ गुणी को करेंगे तो तीन का पाँच गुना आएगा यह नहीं 15 अब 15 चुकि साथ में सम्हें पर साथ से डिवाइड करके रिमेंडर देख लेंगे यह नियुन आपका अंसर एक होगा चलो यह संक्या 44 से दिविजबर है 44 से कटेंगा 11 से चार से कटने के लिए y2 लाज 2 डिजिट से बनने वाली संक्या 4 से चार से कटने चाहरे एक वाइबर एक तो कट रहा है अब जैसे 8 में हम कह रहे थे आगर वाई बराबर देखो मालो एक वाइब 2 होती है वाई की कोई वैलू के लिए यह मालो 8 से कट रहा होता तो उसमें 4-4 जोडते जाते तो वाई की उस वैलू के लिए वह 4 से कटता जाता है similarly अगर हम बात करें चार से डिविजबिल्टी के लिए मतलब 8 से कटता जाता अगर चार जोडते है तो य बराबर चार के डिविजबिल्टी रूल क्या है लास्ट टू डिजिट से बनने वाली संकेया कुछ इए तो वाई 2 कट रही है यानि कि य बराबर एक पर क्ट रहे है अब इसमें दो जोडता है तीन पर भी कटे कि पांच पर कटे कि और साहत्त पर भी कटे कि और नौ पर भी कटे या अब आपने कहा इसको 11 से भी डिविजिबल होना है यानि कि हमने संख्या लिखी 15 X 1 Y 2 इसको किसे कटना है 11 से कटना है ठीक है 11 का डिविल्टी रूर अल्टरनेट डिजिट का सम ले लो तो 5 1 6 2 8 इधर X अब इसका जो डिफरेंस होगा X plus Y plus 1 minus 8 निकी X plus Y minus 7 वो यह तो 0 होगा टो 11 के टेबल का होगा तब यह कटेगा क्या हमारा यह 22 हो सकता है नहीं क्योंकि x plus y –7 बरावर 22 तो गो कि यह 28 जो कि पॉशिबल है या तो यह सात होगा यह तो यह 18 होगा हमने कहा कि यहाई की कौन-कौन सी वैलु पॉसिबल है एक तीन पास साथ नो अगर बराबर नहीं तो आपने कि जरूरत ही नहीं थी थी प्लसवाइड की दो वैलु पॉसिबल ही 7 और 18 आपने कहां में क्यवल 7 दिख रहा है तो साथ हो गया ठिक है यहाँ पे पूच्छा गया था तो साथ आपका अंसर होगा चलो इसप्रेशन को थोड़ा सही कर लो यह प्रेस्ट इसक्षिन नुबर 16 और 17 चलो वोच्टन नुबर 16 और 17 दोनों आपके होमवग के भी से होंगे आप दोनों करना क्वेशन नुबर 16 को हमने कर लिया थिरी के पावर यहां पर थिरी के पावर 61284 कर देना ठीक है और 4 के पावर 96 कर देना यह 4.96 इस डिबाइड़ बाइ 6 और 3 पावर 61284 इस डिबाइड़ बाइ 5 तो रिमेंडर X और Y है तो 2X प्लस Y की वैलू यह आपका question number 16 और question number 17 दोनों आपका homework होगा और अगले class में हम इसका solution करेंगे ठीक है practice questions का PDF आपको telegram पर मिल जाएके तो अब भी जाओ telegram channel join करो और class पसंद आई हो तो जरूर लाइक करो target करते हैं 1K likes का चारू बाबाई टेक के लव यू ओ